अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the spiritual mentor. Viewers, आज मैं आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट मोबाइल एप्लीकेशन लेकर आया हूं जिसका नाम है वर्चुअल tablet. ये मोबाइल एप्लीकेशन हमारे मोबाइल को as a mouse, as a graphic tablet, अगर आपके मोबाइल के साथ pen है, जैसे कि नोट सैमसंग की नोट सीरीज़ के साथ pen है, तो आप इसको as a graphic tablet use कर सकते हैं। और इसका ये बहुत ही अच्छा मोबाइल एप्लीकेशन है, मैं इसको आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। जी तो व्यूअर्स, सबसे पहले आपको डाउनलोड करना पड़ेगा वर्चुअल tablet का ऐप अपने मोबाइल में और अपने पीसी में। मोबाइल और पीसी दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो कि मीडिया फायर का लिंक होगा, आप उस पर लिंक को ओपन करके डाउनलोड कर सकते हैं इजीली। तो चलिए इधर से भी मैं आपको बताना स्टार्ट करता हूँ। डाउनलोड करने के बाद अगर आप इंस्टॉल कर लेते हैं, इंस्टॉल करना भी बहुत ईजी है, इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इंस्टॉल हुआ हुआ है वर्चुअल tablet. अब यहाँ आपने वर्चुअल tablet जब आप मोबाइल में ओपन करते हैं तो आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। आपने जिस चीज़ से मर्ज़ी कनेक्ट करना है वो आप देख लें। अगर वाईफाई से कनेक्ट करना है वाईफाई से करें, ब्लूटूथ से करना है ब्लूटूथ, और यहाँ हमारे पास यूएसबी के ज़रिए भी ये कनेक्ट होता है। वाईफाई का इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है, जैसा कि मैंने एक आपको पीछे प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जो जिधर वाईफाई का आ रहा है उसका ये मतलब नहीं है कि आपका मोडेम के साथ वाईफाई वायर्ड नेटवर्क भी कनेक्ट हो तो चलेगा। वो मसला नहीं है कि अगर आपका सिर्फ वायर्ड कनेक्ट है, मतलब पीसी जो होते हैं हमारे पास ज़्यादातर वो वाईफाई वायर्ड नेटवर्क ही सपोर्ट करते हैं, वायरलेस नेटवर्क सपोर्ट नहीं करते, क्योंकि उनमें वायरलेस डिवाइस होती नहीं है। तो अब वो वाईफाई के साथ किस तरह कनेक्ट होते हैं, वायर के ज़रिए कनेक्ट होते हैं, तो वो इसके साथ भी काम कर जाता है आराम से। अभी मेरा जो पीसी है ये वायर्ड कनेक्ट है मेरी मोडेम के साथ, और मोडेम के साथ मेरा मोबाइल वायरलेस कनेक्ट है। तो अभी सेटिंग में हम पहले देख लेते हैं। सेटिंग में यहाँ है एक फुल स्क्रीन मोड, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये इनपुट मोड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास सैमसंग की सीरीज़ का मोबाइल है या ऐसे मोबाइल है जिसके साथ pen आता है, साथ उसके बिल्ट इन pen आ रहा है, तो फिर तो आप ये एस pen को सिलेक्ट करें। अगर आपके पास फॉर एग्जांपल अभी मैं सैमसंग जे सिक्स इस्तेमाल कर रहा हूँ तो इसमें मेरे पास टच pen नहीं आ रहा, तो ये सिर्फ टच ही काम करती है इसकी, तो इसके लिए फिर फिंगर टच होगी और इसमें फिर प्रेशर सेंसिटिविटी नहीं मिलेगी हमें। इसके अलावा लेफ़्ट हैंड मोड है, मिरर मोड है। मिरर मोड का भी मैं आगे चल के आपको बता देता हूँ। तो सिंपली यहाँ से बैक करते हैं। इसकी सेटिंग में इतना ख़ास कुछ नहीं था। वाईफाई को क्लिक करें अगर आप वाईफाई से कनेक्ट कर रहे हैं, और यहाँ अभी आप देख लें अपना हम पीसी पे आ जाते हैं। पीसी पे सबसे पहले आपने करना है वर्चुअल tablet इंस्टॉल कर लें इसको। मेरे पास पहले से इंस्टॉल्ड था तो भी ये वाले ऑप्शंस दिखा रहा है, तो हम इसको क्रॉस कर देते हैं, इंस्टॉल्ड है जी। तो व्यूअर्स, मैं अभी अनइंस्टॉल करके दोबारा आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तो अब यहाँ हम सिंपली वर्चुअल tablet को क्लिक करते हैं। इसके बाद इंस्टॉल पे, ये इंस्टॉल का यस करें इसको, और नेक्स्ट ये इनिशियलाइज़ करेगा। इसमें मेरे ज़्यादा आप लोगों को ऑप्शंस नहीं आएंगे कि आपने सेटिंग वगैरह करनी है, तो इसमें थोड़ी सी देर लगाएगा कि आपके पीसी की स्पेक्स पे है, और ये अपने ड्राइवर्स वगैरह इंस्टॉल कर लेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट लोकेशन चेंज करनी थी तो कर लें, इंस्टॉल, और ये इंस्टॉल हो चुका है। अब simply launch virtual tablet server और फिनिश। हमारे पास ये लॉन्च हो चुका है। यहाँ ये आपको स्क्रीन पर अगर नज़र आ रहा हो, मैं आपको दिखा दूँ, हाँ जी, ये देखें। अब यहाँ है प्रेशर सेंसिटिविटी, ये उसी के साथ काम करेगा इनपुट के साथ, जहाँ मैं पहले आपको बता चुका हूँ जिसके साथ pen है। प्रेशर सेंसिटिविटी एक अलहदा चीज़ है, इस पर आप थोड़ी सी वीडियो में अलहदा बनानी पड़ेगी, क्योंकि इस पर अगर इसको अगर समझाने बैठूंगा तो वो फिर बहुत ज़्यादा लंबी डिटेल हो जाती है। तो प्रेशर सेंसिटिविटी को इस वक्त मैं नहीं लेके जाने वाला आगे। तो ये एक अलहदा चीज़ है, इसमें ये सिर्फ आपके पेन्स के साथ होता है। और ये कर्सर सेंसिटिविटी ये है कि आपका कर्सर जो इस वक्त मेरी स्क्रीन पर है, ये जब मैं कनेक्ट कर लूँ तो उसके बाद क्या होगी उसकी स्पीड। यहाँ सर्वर आईपी एड्रेस जो है वही आईपी एड्रेस आपने अपने मोबाइल में एंटर करनी है और सिंपली कनेक्ट कर देना है। कनेक्ट करने के बाद हमारे पास हमारा वर्चुअल tablet बन चुका है। यहाँ मैं अगर आपको दिखा दूँ तो अब क्योंकि मैं आपको स्क्रीन पे ही मोबाइल दिखा रहा हूँ तो वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रही है ये चीज़। ये देखें माउस, अब मैं माउस नहीं यूज़ कर रहा, पहले माउस की कर्सर कर्सर आपको शो हो रहा था, अब देखें आपको, ये देखें अब चीज़ चेंज है, अब कर्सर चेंज है हमारा। अगर मैं माउस से दोबारा करूं तो कर्सर देख लें, अब कर्सर देख लें यहाँ, ठीक हो गया। अब मैं आपको एक और फीचर इसका दिखा देता हूँ, ये लेफ़्ट और ये राइट, ठीक हो गया। राइट क्लिक करें, लेफ़्ट क्लिक करें। फॉर एग्जांपल अगर हम इसको लेके जाएं इस पे या रिफ़्रेश पे ले जाता हूँ यार, असल में ये मैंने रखा हुआ है उल्टा मोबाइल, तो इस वजह से थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है। अब कर लेते हैं, हाँ ये रिफ़्रेश पे ले जाके लेफ़्ट, ठीक है। इन केस अगर आपका माउस ख़राब हो जाता है तो आप इसको बहुत इजीली यूज़ कर सकते हैं। और ये बहुत ज़्यादा आपने इसको रखना ये है कि आपकी स्क्रीन की अलाइनमेंट के साथ बिल्कुल ये बराबर रखें आप इसको। अगर टेढ़ा उल्टा सीधा रखेंगे तो फिर आपके लिए मसला बन जाएगा इसको यूज़ करना। अब मैं आपको एक और चीज़ इसमें बता देता हूँ कि इसकी सेटिंग्स में जाएं, सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ जो ये थी मिरर मोड, आपको स्क्रीन पे नज़र नहीं आ रहा होगा, मैं ज़रा आपको दिखा दूँ। यहाँ जो है मिरर मोड, इस मिरर मोड को अगर हम क्लिक करें और लेफ़्ट हैंड मोड को भी क्लिक कर देते हैं साथ ही, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो हमारे पास राइट और लेफ़्ट क्लिक थे ये हमारे पास आ गए हैं राइट साइड पे, और हमारा जो ये टच पैड है इस पे अभी मैं क्लिक करूँगा तो ये उधर जगह मिरर शो करेगा। ये देखें, ठीक हो गया। अब ये है मेरा बग़ैर प्रेशर pen के बग़ैर pen वाला मोबाइल सैमसंग जैसे। अब मैं आपको pen वाला मोबाइल के साथ कनेक्ट करके दिखाता हूँ। जी तो व्यूअर्स, अब मैं अपना मोबाइल चेंज कर चुका हूँ। इसमें मेरे पास अभी ये फ़िलहाल है सैमसंग नोट थ्री, इसके साथ एस हमारे पास pen आता है। तो इसमें भी ये देखें, आपको ये स्क्रीन में छोटा सा कर्सर नज़र आ रहा होगा। अब ये मैंने कनेक्ट कर लिया इसके साथ। अब यहाँ मैं अभी अगर आपको दिखाऊं तो ये देखें, ये ये जो पिछले वाले में मिरर मोड नहीं आ रहा था वो इसमें शो हो रहा होगा आपको। अब देखें कर्सर मेरा, अगर मैं स्क्रीन के टॉप पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये मेरा माई पीसी खोलेगा, ठीक है। और अगर मैं इसको दबा के रखता हूँ तो ये देख लें, अब ये क्रॉस करना है तो ये ग्राफिक pen के तौर पे बड़ा अच्छा इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर मैंने ग्राफिक डिज़ाइनिंग करनी है या अगर किसी को graphic tablet चाहिए, उसका बजट इतना नहीं है कि वो graphic tablet ले सके क्योंकि इनकी प्राइसेस बहुत हाई होते हैं, तो उसके लिए आप ये एज अ कोई भी सैमसंग गैलेक्सी का नोट सीरीज़ का आप मोबाइल यूज़ कर लें और उसमें ये ऐप यूज़ कर लें, तो ये बहुत ही ज़्यादा इजी और रिलायबल ऐप है। अभी ये देखें, ये यहाँ मैं नीचे रख रहा हूँ, यहाँ टॉप पे ये आपको कर्सर नज़र आ रहा होगा स्क्रीन पे, ठीक है। ये अभी मेरा pen एयर में है, ये होती है प्रेशर सेंसिटिविटी। अब मैं क्लिक करूँगा, दबा के रखूँगा, ये देखा, अब ये राइट क्लिक हो गया। अब इसको सिंपली अगर एक टैप करता हूँ तो क्लिक होता है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही है। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लें, मैं आपको इंशाल्लाह ज़रूर जवाब दूंगा। और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर लें। अगर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ को देख सकें और उनको भी इस चीज़ का पता चले। आज के लिए बस इतना ही था। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।